दोस्तों, नई Parliament की बिल्डिंग इनॉग्रेट हो रही है, इस बात को लेकर पॉलिटिक्स चल रही है कि ओवरऑल इनॉग्रेशन किसको करना चाहिए, द्रौपदी मुर्मू जी को करना चाहिए या प्रधानमंत्री मोदी जी को करना चाहिए। इस बात को लेकर ऑलरेडी मैं एक वीडियो आज बना चुका हूं। इससे एसोसिएटेड एक और न्यूज निकल के आ रही दोस्तों, एक हिस्टोरिक सेप्टर है। इस सेप्टर को नई Parliament में स्पीकर की कुर्सी के पास रखा जाएगा। अब ये अपने आप में, क्योंकि दोस्तों मैं एक्सेप्ट करूंगा, मैंने इतनी हिस्ट्री पढ़ रखी है, इतना पढ़ा रखा है, बट इस सेप्टर के बारे में मैंने भी ज्यादा नहीं पढ़ा। नॉर्मली अगर देखा जाए, इंडिया आजाद हुआ, इस आजादी का लैंडमार्क हम किसे मानते हैं, इस आजादी का मार्क हम किसे मानते हैं, तो जो ट्रिस्ट विद डेस्टिनी नाम की अंग्रेजी भाषा की स्पीच थी हमारे honourable prime minister Jawaharlal Nehru ji की। तो जवाहरलाल नेहरू जी ने mid night of fourteen अगस्त 1947 में ये ट्रिस्ट विद डेस्टिनी की स्पीच दी और इसके साथ ही हम एसोसिएट करते हैं कि हाँ भाई, हम अंग्रेजों के चुंगल से आजाद हो गए। लेकिन इस पर्टिकुलर स्पीच से 15 मिनट पहले कुछ हुआ था। इस पर्टिकुलर स्पीच से 15 मिनट पहले Sengol नाम का ये जो सेप्टर है, ये जवाहरलाल नेहरू जी को हैंडओवर किया गया था और आज की डेट में ये पर्टिकुलर सेप्टर अब नई Parliament की बिल्डिंग में रखा जाएगा। अभी तक ये इलाहाबाद के म्यूजियम में रखा हुआ था। अब ओवरऑल ये सोने का सेप्टर देख के आपको लगेगा कि यार ये तो बड़ी कोई शाही चीज दिख रही है, क्या ये अंग्रेजों की तरफ से हमें मिली थी? देखिए, ओवरऑल हमारी देश की आजादी को मार्क करने के लिए जो ट्रिस्ट विद डेस्टिनी है ये एक स्पीच है, लेकिन कुछ स्पिरिचुअल भी होना चाहिए। तो वो स्पिरिचुअल के तौर पे तमिल सीयर्स ने स्पेशली इस पर्टिकुलर Sengol को बनवा के पहले लॉर्ड माउंटबेटन को पकड़ाया, उसके बाद माउंटबेटन से वापस लिया, उसके ऊपर गंगा जल छिड़क के इसको प्योर किया और उसके बाद इसको honourable prime minister Nehru ji को पकड़ाया गया। तो आपको पता है दोस्तों, फाइनली जब आजादी के कंटर्स डिस्कस किए जा रहे थे तो लॉर्ड माउंटबेटन इंडिया में थे। अब लॉर्ड माउंटबेटन ने एक दिन ऐसे बैठे बैठे जवाहरलाल नेहरू जी से पूछा कि आप आजादी को, ट्रांसफर ऑफ पावर को, आजादी तो देखो मिली गई थी कि अब भाई अंग्रेज छोड़ के जा रहे हैं, बट ओवरऑल अंग्रेजी हुकूमत से भारतीय हुकूमत के पास जो पावर ट्रांसफर हो रही है इसको कैसे मार्क करोगे? ट्रिस्ट विद स्पीच डेस्टिनी से तो जवाहरलाल नेहरू जी ने सबको बता दिया कि अब हम आगे क्या करने वाले हैं, हम आजाद हो चुके हैं, but what will be your mark of transfer of power? आपके हाथ से, मतलब अंग्रेजों के हाथ से ताकत इंडियंस के हाथ में आ गई। तो जब ये क्वेश्चन पूछा गया जवाहरलाल नेहरू जी से, तो जवाहरलाल नेहरू जी ने इसका सॉल्यूशन पूछा सी राजगोपालाचारी साहब से। सी राजगोपालाचारी साहब हमारे देश के लास्ट गवर्नर जनरल थे। तो सी राजगोपालाचारी जी ने नेहरू जी को बताया कि देखिए सर, एक तमिल ट्रेडिशन है। तमिल ट्रेडिशन ये बोलता है कि एक हाई प्रीस्ट, एक बहुत बड़ा जो मंदिर, मंदिर में जो प्रीस्ट होते हैं, जो पूजा कराते हैं, वो ओवरऑल एक किंग को सेप्टर हैंड ओवर करते थे और ये ट्रांसफर ऑफ पावर का मार्क था। और ये ट्रांसफर ऑफ पावर का मार्क तमिल ट्रेडिशन में चोला किंगडम से चला आ रहा है।
तो जब भी कोई बड़ा चोला राजा गद्दी पर बैठता था तो उस समय पे जो हेड प्रीस्ट हुआ करता था, जो सबसे बड़ा पुजारी हुआ करता था उस किंगडम का, वो ओवरऑल एक सेप्टर हैंडओवर करता था राजा को। तो कुछ इस प्रकार का सेप्टर हैंडओवर किया जा सकता है भारतीय हुकूमत को ओवरऑल इस ट्रांसफर ऑफ पावर को मार्क करने के लिए। और जैसे ये सेप्टर ऑफ पावर हैंडओवर किया जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है ये हो जाएगा कि हाँ भाई British हुकूमत से पावर इंडिया के पास आ गई। अब देखिए ऐसा कोई सेप्टर अंग्रेजी राज्य के पास था नहीं, तो एक नया सेप्टर बनाना पड़ेगा, ये बात हुई। तो एक प्रोमिनेंट मठ है, एक धर्म स्थल है तमिलनाडु के अंदर जिसका नाम है तिरुवदुथुराई अथीनम। इस पर्टिकुलर मठ के जो हेड प्रीस्ट थे, जो सीयर थे, उन्होंने बोला कि ठीक है भाई मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं, मैं जल्दी से जल्दी एक Sengol आपके लिए बनवा दूंगा। और इस Sengol को जो बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, जो Sengol आपको यहां पे नजर आ रहा है, इस Sengol को बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई एक ज्वेलर को। मद्रास प्रेसिडेंसी में उस समय पे एक ज्वेलर था वुमिदी बंगारू चेट्टी। और ओवरऑल ये सेप्टर यहां पे बनाया गया। इस सेप्टर की लेंथ लगभग पांच फीट की है और इस सेप्टर के टॉप पे एक नंदी बुल आपको नजर आएगा जो कि जस्टिस को सिंबलाइज करता है। ओके, ये ऊपर की तरफ आपको यहां पे एक नंदी बुल नजर आ रहा है। तो ये पांच फीट लंबा जो आप कह सकते हो Sengol था, इसको स्पेसिफिकली बनवाया गया हमारे पॉलिसी मेकर्स के द्वारा आजादी के समय पे ट्रांसफर ऑफ पावर को मार्क करने के लिए फ्रॉम ब्रिटिशर्स टू इंडिया। तो इवेंट्स ये बताते हैं कि ओवरऑल मिडनाइट में जब हम आजाद होने वाले थे, जब ट्रिस्ट विद डेस्टिनी वाली स्पीच दी जाने वाली थी, उससे पहले ये जो सेप्टर था, ये जो Sengol था, इस Sengol को या फिर सेप्टर कह लीजिए, इस Sengol को हैंडओवर किया गया माउंटबेटन को। फिर माउंटबेटन से वापस लिया गया, उसको वहां पे गंगा जल से साफ किया गया और उसके बाद ये सेप्टर हैंडओवर किया गया honourable prime minister Shri Pandit Jawaharlal Nehru को। और ओवरऑल ये सेप्टर मार्क करता है ट्रांसफर ऑफ पावर। अब देखिए ये एक ऐसा पार्ट है हमारी हिस्ट्री का जिसके ऊपर ज्यादा लोगों ने ध्यान नहीं दिया। ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच तो बहुत फेमस है, बट इस सेप्टर के ऊपर ध्यान नहीं गया। वैसे देखा जाए दोस्तों तो ये जो सेप्टर था ये हम अंग्रेजी सरकार का कुछ बनाया हुआ नहीं था, इसको ट्रांसफर ऑफ पावर को मार्क करने के लिए ऐन मौके पर बनवाया गया था। तो बेसिकली सरकार का यह बोलना है कि इस सेप्टर को नई Parliament बिल्डिंग में हम इंस्टॉल करके मॉडर्निटी के साथ अपने कल्चरल ट्रेडिशंस को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक ये Sengol इलाहाबाद के म्यूजियम में रखा हुआ था, अब ये नई Parliament की बिल्डिंग में स्पीकर की कुर्सी के पास रखा जाएगा। तो ये ओवरऑल Sengol की कहानी है। तो Sengol ऑटोमेटिकली आपके एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब ओवरऑल इस सेप्टर को ऑफिशियली नेहरू जी को हैंडओवर किया गया था तो प्रॉपर यहां पे कुछ स्पिरिचुअल इवेंट्स हुए थे। कैसे स्पिरिचुअल इवेंट्स? तो भाई एक पाउच ऑफ सेक्रेड ऐश लाई गई थी, थंजौर वाटर का एक फ्लास्क में पानी लेके आया गया था, ये फाइव फुट स्पेक्टर तो लेके आया ही गया था। फिर ओवरऑल नेहरू जी के ऊपर भी जल छिड़का गया, उनके फोरहेड पे एक सेक्रेड ऐश लगाया गया, उनके हाथों में स्पेक्टर थमाया गया और क्लॉथ ऑफ गॉड में उनको ड्रेप किया गया।
तो कहने की कोशिश यह है दोस्तों कि जब ट्रिस्ट विद डेस्टिनी की स्पीच हुई, उससे पहले एक स्पिरिचुअल एलिमेंट भी यहाँ हुआ था इंडिया के हिस्ट्री में। हो सकता है कि ये जो स्पिरिचुअल एलिमेंट्स हैं, इनको कुछ लोग बैकवर्डनेस का नाम दे, बट कहीं ना कहीं ये इंडिया के कल्चर के साथ जुड़े हुए हैं। एक प्रकार की पूजा है ये। हमारे देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग प्रकार की पूजा होती है। कह सकते हो कि एक प्रकार का ये धार्मिक ट्रेडिशन था। तो ये जो Sengol का हैंडओवर था, जो कि एक मार्क था ट्रांसफर ऑफ पावर का, इसको तमिल वे में किया गया। चोलास के समय से ये प्रथा तमिल में चली आ रही तमिलनाडु में, और तमिल वे में ये ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ। तो एक और बहुत इंपॉर्टेंट कल्चरल फैसेट दोस्तों यहाँ से निकलता है, वो ये है कि north to south India connected है। साउथ के तमिलनाडु स्टेट के एक पर्टिकुलर ट्रेडिशन को इस्तेमाल करते हुए पूरे देश की ट्रांसफर ऑफ पावर का एक इवेंट यहाँ पे हुआ। तो हो सकता है कि इस चीज को आगे आने वाले समय में कुछ हद तक पॉलिटिक्स से भी जोड़ा जाए, इसलिए जो हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब वो बोल रहे हैं कि इस पर्टिकुलर इवेंट को आप पॉलिटिक्स से मत जोड़िए, बट ठीक है, पॉलिटिक्स से जो भी जोड़ा जाएगा नहीं जोड़ा जाएगा वो एक अलग बात है। But definitely it was an interesting part of history जिसके बारे में आज हमने जाना। मुझे भी देखिए इतना पढ़ने के बाद इस पर्टिकुलर Sengol के इस प्रथा के बारे में मालूम नहीं था। अब हो सकता है कि मतलब पॉलिटिशियंस का ये बोलना है कि तमिलनाडु के अंदर जो पॉलिटिशियंस हैं वो इस पर्टिकुलर इवेंट को पॉलिटिक्स के साथ जोड़ने लगे और तमिल मासेस का ध्यान ढूँढने वाले स्टेप के साथ जोड़ने लगे, बट वो एक अलग चीज़ है, politics is set aside. Definitely अगर Sengol में ऐसा कुछ धार्मिक प्रक्रिया के थ्रू ऐसा हुआ था तो इसे हमें पता होना चाहिए था, आज हमें इसके बारे में मालूम है और Parliament में इसको स्थापित कर देने भर से कुछ खास नहीं होता। नेचुरली ये Sengol अब हमारे हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके रिस्पेक्ट में क्वेश्चन भी बनता है। तो जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है मैंने आपको बता दी, और आगे आने वाले समय में कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं सब्सिक्वेंट वीडियो बना के आपको बता दूँगा। So thank you for watching friends, I hope इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको मजा आया हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देखे जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, Telegram से जरूर से ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, वहाँ पे बहुत सारी अपडेट्स चैनल के रिस्पेक्ट में जितनी भी PDF वगैरह हैं वो सब मैं वहाँ पे अपडेट कर देता हूँ, और आप Harshit Dwivedi Education को डाउन ऐप को डाउनलोड करके ओवरऑल कुछ कोर्सेज को भी अवेल कर सकते हैं। Have a great day, good bye.